आज एक ऐसा स्तिती आया है कि हमें अपना अधिकार के लिए फाइट करना पड़ेगा ADC को आपने पीछे छोड़ा है और आप थुर्प्रा का विकास का बात करते हूं सब लोग बोल रहे हैं कि ADC सबका साथ सबका विकास आप मुझसे एक सबाल का जवाब दीजे हूं 99% ने बोला है कि कॉप बरॉक रोमन स्क्रिट में होना चाहिए तभी भी स्टेट गवर्मेंट का ओपिनियन है कि कॉप बरॉक रोमन स्क्रिट में नहीं होना चाहिए क्यों क्योंकि यह लोग नहीं चाहते हैं कि हम English Language सीखें English Language सीखने से कॉप बरॉक में कल हमारा बच्चा लोग अच्छे स्कूल में जाएंगे इंजिनियर बनेंगे, डॉक्टर बनेंगे, लॉयर बनेंगे और नौर्टी से भी बहार जाकर जैसे मीज़ुरा, मेघाले, नागलैन वहां के बच्चे लोग भी बहार जाकर उनको अच्छे तरीकी से नौकरी मिलता है अलग-अलग sectors में नौकरी मिलता है लेकिन government ये बात मान नहीं रही है ADC को ये लोग बोलते हैं कि सबका साथ सबका विकास आप देख लो ADC में funds नहीं दिया जा रहा है क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि हम भीक मांग कर उनके साथ उनके पास जाए और बोलेंगे कि हम अपना डिमान छोड़ते हैं आप हमें पैसा दो हम लोग गरीब हो सकते हैं मैं आइत्ती प्रासा लोग हम लोग गरीब हो सकते हैं लेकिन हम लोग भीकारी नहीं है हम लोग अपने अधिकार के लिए fight करेंगे अगले दो मेहने के अंदर village council election होगा हाई court में हमारा मामला दर्ज है और 20 तारिक को हाई court अपना घोशना देगा और मैं अपने पूरे तिप्रा मौथा को बोलने वाला हूँ कि आप लोग ready हो जाओ village council election में जो इसने हमें एक साल से गरीब रखा है जिसने हमें काम करने का मौका नहीं दिया है दो मेहने के अंदर election होगा और जो लोग तिप्रासा को तिप्रासा से लड़ा कर अपना डिमान छोड़ने के बारे बात कर रहे हैं उनको हमारा एक साधारन warrior मू तोर जबाब देगा be ready और कल हमारा women's foundation day है आप लोग बुरुई बुदल लोग सब जगे में जाईए और तिप्रासा का थनसा को आगे रखिए मैं आप सबको नमन करता हूँ, प्यार करता हूँ आप सबका आशिरवाद लेना चाहता हूँ और मैं आप सबको बोलना चाहता हूँ बुबागरा is ready आप लोग भी ready हो जाईए